इंदोर क्राइम ब्रांच ने इसे चातिर आरोपियों को गिरफतार किया है जो मेरिज गार्डनों में चोरी की वारदात को अंजाम दे कर फरार हो जाते थे पकड़ेगाय आरोपियों से क्राइम रांच ने बड़ी मात्रा में चोरी के सोने चांदी के आभूशन बरामत किये हैं आरोपियों से पूश्टाज में खुलासा हुआ है कि फरवरी माह में चंदन नगर थानक शेतर के दस्तूर मेरिज हॉल से बैक चुराया था जिसमें सोने की जेवरात तथा 20,000 रुपे के लावा कुछ पैसों के लिफाफे भी मिले थे फिलाल पुलिस पकड़े गए आरोपियों से पूश्टाज करने में जूट गई है जिससे चोरी की और भी घटनाओं के खुलासा होने की उम्मीद जताई जा रही है ये दो आरोपी अभी गफ्तार किये गए हैं और ये मेरिद गार्डन्स में जिवरात और सामान चोरी होने जतनाए पहले भी प्रिकाश में आई हैं इसको लेके फुलिस वर्षदिकारियां के नर्देश पर लगातार सक्रीता से पूश्टाच पतारसी करती है और इसी प्रिकेश में जो आरोपी गवी और गोविंद को गफ्तार करने में सबलता पर इसको मिली हैं इंचे लगबग 20 ग्राम दो तोला सोने का जो अभूशन है वो बरामत कर लिए गा हैं इसी एक मामले में अन्य मामलों के लिए पूश्टाच की जा रही है इन दोर से निखिलेश सोलंकी की रिपूट